आज का अपना वेबिनार है आ, आ, इसके ऊपर पैडी के ऊपर। जस्ट अ मिनट या आज हम कवर करने वाले हैं छोटा सा इंट्रोडक्शन मैंने ऑलरेडी दे दिया था जो पहले ज्वाइन किए थे। आ, मेरा नाम समीर अलाहाबादी है और मैंने एज ए कंसल्टेंट काम किया है Utkarsh Agrochem private limited company में। ए, आज हम Profitable Paddy Farming के अंदर ये सब कवर करने वाले हैं, climate, soil, cropping system, method of cultivation, जमीन कैसे तैयार करेंगे, नर्सरी कैसे तैयार करेंगे, बुआई कैसे करेंगे, फर्टि, फर्टि, फर्टिलाइजर कौन सा देंगे, आ, पानी का कैसे ध्यान रखेंगे, आंतरखेड़ कैसे करेंगे, कौन सा एक कीड़ा कौन सा रोग आता है उसके बारे में देखेंगे और हार्वेस्टिंग के बारे में देखेंगे। Climate, एटमॉस्फेरिक Climate बहुत बड़ा रोल प्ले करता है ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए पैडी के अंदर। पैडी को चाहिए कि जो टेम्परेचर है थोड़ा हाई रहना चाहिए ग्रोथ और डेवलपमेंट के अंदर, और अलग अलग स्टेजेस के अंदर अलग अलग टेम्परेचर की जरूरत रहती है। तो क्रिटिकल टेम्परेचर जो रहता है फ्लावरिंग के लिए, फर्टिलाइज फर्टिलाइजेशन के लिए, तो वो 16 से 20 का अच्छा रहता है। और ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए 25 से 30 डिग्री का टेम्परेचर बहुत अच्छा रहता है, और दाना भरने के लिए 20 से 25 के डिग्री का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है। हाई टेम्परेचर स्पेशली रात के समय अगर हाई टेम्परेचर रहता है तो जो रिजर्व फूड होता है धान के अंदर वो चला जाता है, क्योंकि रेस्पिरेशन मतलब श्वासोश्वास की क्रिया ज़्यादा होती है। ज़्यादा अच्छी बेस्ट यील्ड के लिए जो टेम्परेचर होना चाहिए धान के अंदर वो 25 से 32 डिग्री का होना चाहिए दिन का, और रात का टेम्परेचर होना चाहिए 15 से 20 डिग्री सेंटीग्रेड का। 35 के ऊपर अगर टेम्परेचर जाता है तो जो पोलन्स होते हैं, जो दाना होता है आया होता है, वो गिरना शुरू हो जाता है और दाना भरने में भी तकलीफ पड़ती है। बत्तीस से पच्चीस से पैंतीस के ऊपर का जो हायर एवरेज टेम्परेचर जो दिन का रहता है तो वो उसकी वजह से ग्रोथ के ऊपर भी असर आती है और फ्लावरिंग के ऊपर भी असर आती है। उसके साथ साथ अगर टेम्परेचर 15 डिग्री से कम रहता है तो उसकी वजह से भी वेजिटेटिव ग्रोथ धीरे हो जाती है, प्लांट्स के अंदर फ्लावरिंग का प्रॉब्लम आ जाता है। मैक्सिमम टेम्परेचर जो धान की खेती सहन कर सकती है वो 20 से 40 से 42, 40 से 42 डिग्री ही कर सकती है। अगर आपका आपके यहाँ पे Climate इससे एक्सट्रीम जा रहा है, आगे पीछे हो रहा है, तो आप धान के अंदर नफाकारक खेती, Profitable Farming नहीं कर सकते हैं, तो आपको उसका ध्यान रखना है।
अगर अगर आप उस एरिया में हैं जहाँ पे 100 सेंटीमीटर से कम का बारिश है तो वहाँ पर इरिगेशन की फैसिलिटी होना मतलब या बोर से पानी आना या नहर से आना बहुत ज़रूरी है, जैसे पंजाब, हरियाणा और वेस्टर्न यूपी में है। अराउंड 40 परसेंट जो धान उगाया जाता है भारत में वो अंडर इरिगेशन रहता है, क्योंकि इसके अंदर पानी की ज़रूरत ज़्यादा रहती है। तो पानी के अंदर 10 से 12 सेंटीमीटर तक का पानी भरे के रहना चाहिए जब बुआई की जाती है और शुरुआत की ग्रोथ स्टेज के समय। तो पानी अगर कम रहता है तो धान की खेती के अंदर वापस से जो ज़रूरत जो प्रोडक्शन आना चाहिए वो नहीं आता है। दूसरा, जो ज़मीन होती है वो लेवल होनी चाहिए, उसको टेबल टॉप बोलते हैं, और उसका जो लो मड वॉल्स होना चाहिए ताकि पानी अटक सके। जो अगर ज़मीन तुरंत पानी छोड़ देती है, नीचे उतर जाता है, तो वो अच्छा नहीं रहता है। ये जो पर्टिकुलर रिक्वायरमेंट है कि धान की खेती के लिए, तो वो नॉर्मली प्लेन्स के अंदर जहाँ पे जमीन फ्लैट होती है वहां पे ही धान की खेती की जाती है, पहाड़ों पर इसलिए इसकी खेती नहीं देती है। दूसरा, जहाँ पर बहुत वेल वाटर, जहाँ पे पानी अच्छा अवेलेबल है, लो लैंड है, प्लेन एरिया है, तो उसको कहा जाता है कि वेट या लो लैंड राइस कहा जाता है, जहाँ पर ऐसे एरिया में उगाया जाता है। जमीन किस तरह की होनी चाहिए, सॉइल की कंडीशन क्या होनी चाहिए? नॉर्मली हर तरह की जमीन सूटेबल रहती है। जैसे मैंने बोला कि भाई फ्लैट होनी चाहिए, वो मेजर रिक्वायरमेंट है। ऐसी जमीन, ऐसा जमीन जिसके अंदर ह्यूमिडिटी अच्छी खासी मेंटेन रहे, जहाँ पे अच्छी पानी बारिश हो रही हो, साथ में पानी की बोर की अथवा तो नहर की अच्छी व्यवस्था हो और अच्छा खासा हाई टेम्परेचर मेंटेन करता हो। टेम्परेचर मैंने आगे पिछले वाले साइट में ले लिया है। मेजर जो जो सॉइल रहती है राइस कल्टीवेशन के लिए वो रहती है काली सॉइल, ब्लैक सॉइल, लाल सॉइल, लेटरल सॉइल, लाल रेती वाली जमीन, तेराई वाली जमीन, मतलब तेराई मतलब कि जो पहाड़ों के नीचे का एरिया होता है वो, और मीडियम से लेकर शैलो ब्लैक सॉइल, थोड़ा बहुत black soil. Plus main requirement है कि कहीं पे भी हो वो जमीन फ्लैट करके ही हो सकता है। धान की खेती जहाँ पे आ, क्या बोलते हैं, ग्रेवल है, पत्थर है थोड़ा बहुत और सिल्ट है, वहां पे भी अच्छी खासी खेती होती है। अगर जो सॉइल के अंदर कर रहे हैं उसके अंदर ऑर्गेनिक मैटर बहुत अच्छा है, सेंद्रिय तत्व बहुत अच्छा है और उसका पाउडर इजीली हो जाता है सुखाने पे, और तो वो एक आदर्श तरह की जमीन होती है। मतलब पर्डलिंग मतलब कि जो खेड़ किया जाता है जब ट्रैक्टर से, तो उस समय पडलिंग के लिए अच्छी रहती है, तो वो एक आदर्श जमीन रहती है। धान की खेती दोनों, उसका पीएच सात से कम हो उससे भी होती है और सात के ऊपर वाला पीएच हो उस, वो भी सूटेबल रहता है। एसिडिक और अल्कली दोनों कंडीशन के अंदर हो सकता है। नॉर्मली अलग अलग तरह की Cropping Systems होती है। एक सीक्वेंशियल Cropping Systems होती है, सीक्वेंशियल Cropping Systems के अंदर मल्टीपल Cropping Systems रहता है, जिसमें सीक्वेंस के अंदर एक सेम फील्ड के अंदर एक के बाद एक के बाद एक धान लगाया जाता है। धान के बाद कई कई जगह पे दो क्रॉप लिया जाता है, कई जगह पे तीन क्रॉप लिया जाता है, वो डिपेंड करता है कौन से एरिया में है। दूसरा सिस्टम रहता है मिक्स क्रॉपिंग का, जिसमें दो या ज़्यादा वैरायटी का धान एक साथ में लगाया जाता है और मिक्स कर दिया जाता है, कोई भी उसमें रो की अरेंजमेंट नहीं होती है। तीसरा सिस्टम रहता है मोनोक्रॉपिंग सिस्टम रहता है, जिसमें बहुत बड़े विस्तार में बहुत सालों तक सिर्फ धान की ही खेती होती है और किसी भी चीज़ की खेती नहीं होती है। दूसरा रटोनिंग सिस्टम रहता है कि जिसके अंदर एक क्रॉप ले लिया जाता है अच्छी तरह से, उसके बाद उसको काट कर उसमें वापस से वही का वही क्रॉप को आगे बढ़ाया जाता है, वो प्रोडक्शन के लिए ज़्यादा अच्छा नहीं रहता है। दूसरा रिले प्लांटिंग का तरीका होता है, जिसके अंदर ऑलरेडी एक साथ में दूसरा क्रॉप लगा दिया जाता है, धान का खेती निकल जाती है तो वो दूसरा क्रॉप बाद में अपने आप शुरू हो जाता है। ये सब तरीका पूरे भारत के अंदर अलग अलग जगह पर अपनाया जाता है लोकल एरिया के प्रैक्टिसेस के हिसाब से। कल्टीवेशन का भी अलग अलग तरीका होता है कि कैसे उसका बुआई कैसे होती है उसकी। ब्रॉडकास्टिंग तरीका, ब्रॉडकास्टिंग तरीके के अंदर मतलब कि धान का दाना यूं हाथ से फेंक कर उसको उगाया जाता है। ये नॉर्मली उन एरिया में होता है कि जहाँ पर ज़मीन सूखी रहती है और ज़्यादा बहुत ज़्यादा उपज वाली नहीं होती है, जहाँ पर बहुत ज़्यादा लेबर अवेलेबल नहीं रहते हैं। इसके इस तरीके के अंदर मिनिमम लेबर जाता है, लेकिन यील्ड भी उसके सामने बहुत कम आती है। ये रिकमेंडेड तरीका नहीं है अगर आपको धान की नफाकारक खेती करनी हो तो। दूसरा तरीका रहता है ड्रिलिंग मेथड, जिसके अंदर जो क्या एक बाजू खेड़ की जा रही होती है, प्लाउइंग की जाती है, और दूसरे साथ में साथ में पीछे पीछे बीज का भी बुआई होती है। दो लोग करते हैं, दो लोग की जरूरत रहती है। लेकिन ये जो तरीका है वो बहुत लिमिटेड एरिया के अंदर लिमिटेड है। पेनिसुलर इंडिया, जो साउथ इंडिया जो समुद्र से घिरा हुआ एरिया है, वहाँ पे ही है। दूसरा जो ट्रांसप्लांटिंग मेथड वाला है, जो ज़्यादातर किसान जिसको यूज़ करते हैं, जो नॉर्मली जो फलद्रुप जमीन होती है वहाँ पर जहाँ पे अच्छी खासी बारिश हो रही होती है और जहाँ पे लेबर अच्छा अवेलेबल रहता है, यहाँ पे यही तरीका करता है। आप जितने लोग जुड़े हैं जो भी मैं वो मेजर किसान, जैसे साउथ गुजरात से मैं हूँ तो वहाँ पे भी हंड्रेड परसेंट ट्रांसप्लांटिंग मेथड से ही धान की खेती होती है। इस तरह की खेती के अंदर पहले सीड जो है वो नर्सरी में लगाया जाता है और उसका पौधा बनाया जाता है। चार से पाँच वीक के बाद में जो पौधा बनता है उसको उखेड़ कर दूसरे फील्ड में लगाया जाता है। पूरा का पूरा हम कैसे करते हैं उसका भी पूरा हम देखने वाले हैं। ये पूरा का पूरा जो पद्धति रहती है वो हाथ से की जाती है, इसलिए वो थोड़ा डिफिकल्ट पद्धति होती है और उसमें ज़्यादा इनपुट्स लगते हैं, लेकिन उसके अंदर हाईएस्ट यील्ड भी आता है।
एक और पद्धति है जिसको जापानीज पद्धति बोला जाता है, जिसमें नॉर्मली बहुत हाई यील्डिंग वैरायटी लगाई जाती है, हाइब्रिड वैरायटी लगाई जाती है। आ, इसके अंदर रेज बेड मतलब कि जमीन को ऊपर करके रेज बेड करके नर्सरी बनाई जाती है और उसके बाद उसको ट्रांसप्लांटिंग रोज में किया जाता है ताकि जो खरपतवार होता है, निंदामन होता है उसका और फर्टिलाइजर को देना खूब आसान हो जाए। इसके अंदर क्या होता है, लाइन डोरी का सिस्टम होता है कि भाई डोरी पकड़ा जाता है और एकदम सब कुछ लाइन टू लाइन किया जाता है ताकि सब काम इजीली हो सके। और एकदम जो अच्छे किसान होते हैं वो नॉर्मली ये जापानीज पद्धति से ही कामकाज करते हैं। जापानीज पद्धति जो होती है उसमें फर्टिलाइजर का बहुत हैवी डोज यूज किया जाता है और उसमें यील्ड भी अच्छा आता है। जितने भी मेन राइस उगाने वाले एरिया है वो उसके अंदर जापानीज पद्धति से ही पूरा की पूरी खेती की जाती है। हाँ, श्री पैटर्न बराबर है, श्री पैटर्न बोलते हैं इसको। ये टेक्निकल वर्ड भी मैं आगे लेने वाला हूँ। जमीन की कैसे तैयारी करेंगे? जमीन की तैयारी कर, करा जाता है कि पानी की अवेलेबिलिटी कैसी है और आपके यहाँ पे वातावरण कैसा है। जहाँ पर बहुत ज़्यादा हैवी रेनफॉल है तो वहाँ पर वेट सिस्टम की खेती कहा जाता है कि जिसमें पानी पूरा का टाइम मैक्सिमम समय पानी भरा रहता है। दूसरे उसके सामने जहाँ पर इरिगेशन की फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, मतलब आपके पास बोर भी नहीं है, आपके पास नहर भी नहीं है, पानी की कमी है, तो वहाँ पे ड्राई कल्टीवेशन सिस्टम होता है जिसके अंदर सूखा पीरियड ज़्यादा रहता है। जो वेस्ट कल्टीवेशन सिस्टम है, गीला रहकर जो कल्टीवेशन सिस्टम जो होता है उसके अंदर अच्छी तरह से प्लाव किया जाता है और पानी को पाँच सेंटीमीटर तक फ्लड फ्लड से भर दिया जाता है। अगर आपकी सॉइल जो है एकदम चिकनी है, काली है, तो पानी को दस सेंटीमीटर तक भर दिया जाता है। पडलिंग करने के बाद, पडलिंग मतलब कि वो उसको अंदर ट्रैक्टर चलाते हैं जो साइड में लो, लोहे का होता है या बैल की मदद से जो पडलिंग की जाती है, मतलब जिसके अंदर जमीन को क्या बोलते हैं पूरा का पूरा दबा दिया जाता है वो लोहे के उससे, वो लेवल की जाती है ताकि पानी का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो एकदम यूनिफॉर्म हो। उसके बाद में जो हमने पौधा उगाया उसको लगाया जाता है, ट्रांसप्लांट किया जाता है लेवलिंग करने के बाद में। जो ड्राई कल्टीवेशन सिस्टम रहता है इसके अंदर सॉइल जो होती है उसको मतलब अच्छी तरह से प्लाव किया जाता है और उसके अंदर गोबर खाद भी अच्छी तरह डाला जाता है चार वीक पहले, ताकि एक लेवल का प्रोडक्शन आ सके। उसके बाद में सीड की बुआई की जाती है तीस सेंटीमीटर के स्पेसिंग में। नॉर्मली ये मेथड बहुत कम एरिया के अंदर यूज होता है क्योंकि इससे प्रॉफिटेबल नहीं आती, लेकिन कुछ आदिवासी एरिया रहते हैं जहाँ पे ये मेथड आज भी बहुत एक अच्छे स्केल पर एडॉप्ट की जाती है।
भारत के अंदर चावल धान की खेती के लिए तीन अलग अलग सीजन है। एक खरीफ बोलते हैं, खरीफ के अंदर इसके अंग्रेजी में इसको ऑटम कहा जाता है, जिसमें ट्रांसप्लांटिंग मई और जून में की जाती है, जो अभी खरीफ का सीजन आ रहा है, अब जो किसान करेंगे। उसकी नॉर्मली कटाई सितंबर अक्टूबर अक्टूबर में होती है। दूसरा ठंड के समय का जो रबी सीजन कहा जाता है, जिसके अंदर प्लांटिंग नॉर्मली जून जुलाई में की जाती है और उसकी हार्वेस्टिंग नवंबर दिसंबर में की जाती है। तीसरी तरह की होती है कि जो गर्मी की सीजन बोला जाता है, स्प्रिंग बोला जाता है, जिसके अंदर ट्रांसप्लांटिंग नवंबर दिसंबर में होता है और उसकी कटाई मार्च अप्रैल में ली जाती है। इस तरह से हमारे तीन क्रॉपिंग पैटर्न रहते हैं। कुछ ऐसे भी एरियाज में हैं जहां पर किसान तीनों के तीनों समय लगाते हैं और ज्यादातर एरिया के अंदर दो दो क्रॉप लिए जाते हैं। धान को उगाने का तरीका, धान को नॉर्मली बीज से उगाया जाता है, इसलिए सीड का सिलेक्शन बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। सीड का सिलेक्शन करते समय हमें कुछ चीज़ों का बहुत ध्यान रखना चाहिए। मतलब हम जो भी सीड ले रहे हैं, जो भी कंपनी का ले रहे हैं, वो पूरा तो पूरा डेवलप होना चाहिए और वो एकदम तैयार होना चाहिए, मैच्योर होना चाहिए। दूसरा, वो उसके अंदर सफाई अच्छी होनी चाहिए, वो ओवर एज का नहीं होना चाहिए, बहुत बड़ा नहीं होना चाहिए और उसका जर्मिनेशन अच्छा होना चाहिए। ये सारे नॉर्मली जो अच्छी स्टैंडर्ड कंपनी के जो बीज रहते हैं, इन ये सारे के सारे मेथड उसके अंदर एडॉप्ट किए जाते हैं। तो आ, आ, अगर आप खुद का सीड कर आ, ले रहे हैं, जो आपने पिछली आपने खेती करी है, तो आपको इन सब चीज़ों का ध्यान रखना है। दूसरा, नॉर्मली बारह से चौदह किलो प्रति एकड़ सीड की रिक्वायरमेंट बहुत होती है। सीड का ट्रीटमेंट खूब इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ताकि आपका अच्छा वो रहे। तो जो बीज रहता है उसको नमक के सॉल्यूशन के अंदर दस मिनट तक रखा जाता है। जो भी होता है कि जो भी बीज ऊपर आ जाए आ, उसको निकाल दिया जाता है, और लेकिन जो नीचे बैठ जाता है वो मैच्योर सीड जो रहता है, जो भी दाना तैयार नहीं होता है वो हल्का होता है, इसलिए वो ऊपर आ जाता है, और जो नीचे बैठ जाता है वो प्लांटिंग के लिए रेडी होता है। जैसे ही ये अप, अप नीचे बैठा हुआ हम निकालते हैं, उसको तुरंत के तुरंत धो लेना चाहिए पानी के साथ में, आ, और उसके बाद में उससे उस बीज को एक अच्छे fungicide में डालना चाहिए। अगर आप केमिकल ट्रीटमेंट कर रहे हैं तो कार्बनडिज्म या मैनकोजेब के अंदर कर सकते हैं, या अगर आप ऑर्गेनिक तरीके से कर रहे हैं तो आप उत्कर्ष का Sudoz ले सकते हैं जो सूडोमोनास है, या Microbes ले सकते हैं जिसके अंदर सभी तरह के बायो फर्टिलाइजर हैं, सभी तरह के बायो पेस्टिसाइड, सूडोमोनास, ट्राइकोडर्मा भी है। और या फिर आप फंगफ्री ले सकते हैं जिसके अंदर बहुत अलग अलग तरह के फंगस आते हैं, ट्राइकोडर्मा विर्डी वगैरह उस तरह के। इसका डिटेल आगे आएगा।
सीड ट्रीटमेंट फंगल डिजीज से बचाने के लिए खूब ज़्यादा ज़रूरी है। अगर जिस एरिया के अंदर आपका बैक्टीरियल डिजीज आ रहा है, बैक्टीरियल का प्रॉब्लम आ रहा है, तो आप उसके अंदर स्ट्रेप्टोसाइक्लिन का आ, में ट्रीट कर सकते हैं या फिर आप सूडोमोनस में भी उसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं। सीड ट्रीटमेंट अगर हो जाती है उसके बाद में आपको आ, उसको सुखा के शेड में रखना चाहिए और उसके बाद में उसका बुआई करनी चाहिए। नॉर्मली क्या होता है कि सीड उगाने से पहले थोड़ा सा उसका स्प्राउटिंग फंगा बाहर निकलना शुरू हो जाता है और उसके बाद में उसको नर्सरी में डालते हैं तो क्या बोलते हैं कि सीड वेस्ट नहीं होता और नर्सरी अपनी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, उसको उसके बाद में ट्रांसप्लांट किया जाता है। ये हमारे जो आपका बैक्टीरियल या फंगल के लिए ट्रीटमेंट के लिए हमारे सूडोमोनस है पाउडर लिक्विड में, फंग फ्री है और Microbes भी है। नर्सरी कैसे बनाई जाए? और नॉर्मली एक एकड़ के लिए तीन सौ पचास, साढ़े तीन सौ से साढ़े चार सौ, साढ़े तीन सौ से चार सौ स्क्वायर मीटर नर्सरी बहुत रहती है। नॉर्मली क्लेई सॉइल जिसमें चिकास वाली जो सॉइल रहती है वो बेस्ट रहती है, ज़मीन रहती है नर्सरी बनाने के लिए। लेट मैच्योरिंग वैरायटी जो लेट होती है तो उनकी बुआई जून की पंद्रह से लेकर पच्चीस तक हो जानी चाहिए और जो इसकी अर्ली मैच्योरिटी हो रही है उसको आप थोड़ा सा लेट कर सकते हैं, पंद्रह दिन, पाँच पाँच दस दिन, तो पंद्रह से तीस दिन तक हो जानी चाहिए। जिस जगह पर आ, अपने नर्सरी बना रहे हैं उसका दो से तीन बार उसे प्लाव होना चाहिए और उसके जमीन एकदम नरम हो जानी चाहिए। प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम होना चाहिए, पानी बहुत ज़्यादा पकड़ के नहीं रखना चाहिए। जब हम फील्ड को प्रिपेयर, जब हम तैयार कर रहे हैं तो गोबर खाद को अच्छी तरह लेना चाहिए मिक्स करके सॉइल के अंदर। तीन सौ से साढ़े चार सौ, तीन इतने एरिया के लिए ढाई सौ से तीन सौ गोबर खाद या अच्छा कंपोस्ट लेना चाहिए ताकि अपनी नर्सरी अच्छी बन सके। माइक्रोराइजा भी आता है, आप माइक्रोराइजा का भी उपयोग कर सकते हैं। उत्कर्ष का माइक्रोराइजा आता है तो आप वो नर्सरी में साथ में माइक्रोराइजा भी डाल सकते हैं ताकि जड़ें अच्छी तरह बने। आ, नर्सरी के लिए एक एकड़ के लिए आपका पाँच किलो यूरिया, छः किलो एसएसपी, ढाई किलो म्यूरेट ऑफ पोटाश और एक किलो जिंक सल्फेट आप डाल सकते हैं। इसके साथ में आप माइक्रोराइजा भी, माइक्रोराइजा इसके साथ में आराम से मिक्स हो सकता है, आ, मिक्स करके आप नर्सरी में डाल सकते हैं ताकि आ, आ, अच्छा एक हेल्दी तैयार हो सीडलिंग। सीडलिंग का ऑप्टिमम एज मतलब क्या क्या उम्र का सीडलिंग हमें निकालना चाहिए। अगर हमने ढंग से सब फर्टिलाइजर दिया है, जमीन को अच्छी तरह तैयार किया है आ, पौधा बनाने के लिए, तो 18 से 22 दिन में अगर आपके छोटी ड्यूरेशन वाली वैरायटी है तो 18 से 22 दिन में वो सीडलिंग निकालने के लिए तैयार हो जाता है।
ये मैं बाद में बता दूंगा कैसे अवेलेबल होगा। पच्चीस से तीस दिन के अंदर मीडियम ड्यूरेशन का सीडलिंग तैयार हो जाता है और पैंतीस से चालीस दिन के अंदर जो लंबी ड्यूरेशन की वैरायटी होती है उसका सीडलिंग तैयार हो जाता है। कैसे उसको खींचें, मतलब अगर आपका जब सीडलिंग तैयार होता हो जाए तो उसके बाद में उसको आप कैसे उसको बाहर निकालें। आ, जैसे ही चार पत्ते की स्टेज आ जाती है, चार पत्ता दिखने का शुरू हो जाता है, तो आपको उसको आ, बाहर निकाल देना चाहिए। आ, ये चार पत्ते की स्टेज का अगर हम निकालते हैं तो ही आपको टिलरिंग अच्छी, मतलब कि जो उसके साइड में से जो निकलता है मल्टीप्लिकेशन जो होता है वो अच्छा होता है। आ, जब निकाल रहे होते हैं तो एक छोटा सा पानी का लेयर उसमें हो, होना चाहिए और जो जो फील्ड रहती है, मेन फील्ड जो रहता है वो बराबर लेवल होना चाहिए, तो ही अच्छा जो हम ट्रांसप्लांट कर रहे हैं तो वो अच्छी तरह सेट हो सके। अगर आप पांच पत्तों के बाद में या उसके नंबर के बाद में अगर आप करते हैं तो उसका असर आपके क्रॉप के परफॉर्मेंस के ऊपर और ग्रेन जो दाना बनने वाला उसकी यील्ड के ऊपर आएगा। इसे अपने बोलते हैं कि मैच्योर या एज्ड सीडलिंग है, मतलब बड़ा हो गया है, तो ये आपको जो उत्पादन मिलना चाहिए वो उत्पादन आपको नहीं मिलेगा। इसलिए आपको ये पॉइंट के ऊपर सीडलिंग तैयार करने में बहुत ज्यादा ध्यान रखना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है, जिन लोगों का भी उत्पादन नहीं आ रहा है वो इन बातों पे शुरुआत में ध्यान नहीं रहते हैं तो उसमें भी उत्पादन नहीं आता है। अब आपने सीडलिंग को खींच लिया है तो आपको आप आ, आ, उसकी जड़ों को ट्रीटमेंट करके भी दे सकते हैं। तो उसके लिए एजोस्पिरिलियम जो हमारा उत्कर्ष का एजोस्पिरिलोज आता है या फॉस्फोज आता है या उन दोनों का कॉम्बिनेशन आता है, ये दोनों का कॉम्बिनेशन Utkarsh Microbes में भी आता है। तो उसके जो द्रावण बनाते हैं उसके अंदर आप पंद्रह से तीस मिनट तक रख सकते हैं और उसके बाद ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। उसके ट्रांसप्लांट करने से बहुत अच्छा सेटिंग बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। तो अलग अलग वैरायटी के हिसाब से क्या क्या स्पेसिंग होना चाहिए और किस तरह से होना चाहिए तो और कितनी होनी चाहिए, तो ये प्रति हेक्टर के हिसाब से अगर शॉर्ट टर्म वैरायटी है, अगर आप साढ़े बारह सेंटीमीटर से दस सेंटीमीटर के हिसाब से लगा रहे हैं तो आठ लाख पौधे आएंगे। और अगर आप लो और मीडियम फर्टिलिटी है जमीन की तो आप ज़्यादा पौधे लगाइए, और हाई फर्टिलिटी जमीन आपकी बहुत ज़्यादा फलद्रुप है तो पाँच लाख पौधे लगाइए। स्पेसिंग बीस बाय दस के रखिए। आपकी कैसा आपकी वैरायटी है ना उसके ऊपर आप डिस्टेंस और अपने प्लांट की पॉपुलेशन आप तय कर सकते हैं। दूसरा, आप पहला क्रॉप ले रहे हैं, दूसरा क्रॉप ले रहे हैं, तीसरा क्रॉप ले रहे हैं, उसके ऊपर भी आप स्पेसिंग और तय कर सकते हैं कि भाई कितना कौन सी वैरायटी लगा रहे हैं और उसकी स्पेसिंग क्या ले सकते हैं, बीस बाई सेंटीमीटर, पंद्रह बाई सेंटीमीटर। ये स्पेसिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वैरायटी के हिसाब से, मतलब आप जो भी प्रकार की वैरायटी ले रहे हैं उसके हिसाब से ही स्पेसिंग तय करें।
नॉर्मली जैसे आगे मैंने बताया एक महीने के बाद में ट्रांसप्लांट करना चाहिए, चार पत्तों को हो जाए उसके बाद में करना चाहिए। एक हिल के ऊपर नॉर्मली दो पौधे लगाने का सही तरीका रहता है। जब भी आपने ट्रांसप्लांटिंग कर रहे हैं तो उस समय पानी से फील्ड को भर देना चाहिए ताकि जो पडलिंग जो कि जो कंडीशन हो वो तैयार हो जाए। जैसे ही अपने पडलिंग जो जो अपने करते हैं, पडलिंग एक प्लैंकर करके एक साधन रहता है जो ट्रैक्टर से लगाया जाता है या बैल की मदद से किया जाता है। वो वो कंडीशन वो।